Hello friends, Surin solid construction में आपका स्वागत है। मेरा नाम सूजा सुरीन है और मैं आपके पास लेकर आती हूँ नए नए घर के डिज़ाइन जो आपको हेल्प करता है आपका नया घर बनवाने में। आज का जो प्लान है वो भी काफ़ी खूबसूरती से बना हुआ है, जो दो भाइयों का घर होता है या आप कह सकते हैं कि दो partner का के लिए जो घर चाहिए, तो ये घर जो है बिल्कुल ही वैसे ही लोगों के लिए है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, आप पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आपने पहले से मेरे चैनल को देख रखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल शेयर कर दें ताकि और लोगों तक हमारा जो वीडियो है वो पहुंच पाए और उन्हें भी पता चल पाए कि बिना किसी इंजीनियर की मदद से हम कैसे घर खुद ब खुद यूट्यूब पे देखकर बना सकते हैं।
को।
तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इसकी लेंथ जो है 81 फीट चार इंच है और जो ब्रेथ है वो 25 फीट है, लेकिन दो फीट जो है हमने छोड़ रखी है क्योंकि आपके जो मेन गेट है उधर की एंट्री के तरफ, और 23 फीट में हम लोग जो प्लान है वो बनाएंगे। तो इसका जो कारपेट एरिया है 23 फीट बाई 81 फीट चार इंच का है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि जैसे ही आप एंटर करोगे तो आपको एक किचन दिखेगा। जो ये किचन है वो आपको 9 फीट बाई छः फीट का ये लंबा किचन आपको दिख रहा होगा। और उसके बाद ये जो, ये जो किचन है इस घर का नॉर्थ वेस्ट में पड़ता है, क्योंकि अगर आप साउथ ईस्ट में नहीं डाल सकते किचन तो आप नॉर्थ वेस्ट में डाल सकते हैं। तो आप जैसे ही एंटर करोगे तो फिर किचन मिलेगा, फिर आपको एक डाइनिंग एरिया मिलेगा।
जो कि
पंद्रह फीट ग्यारह इंच बाई तेरह फीट नौ इंच का है। उसके जस्ट बाद आपको एक बड़ा सा बेडरूम मिलेगा जो कि है दस फीट बाई बारह फीट का, और उसके जस्ट बगल में आपको एक और बेडरूम मिलेगा जिसकी लंबाई चौड़ाई भी जो सेम है दस फीट बाई बारह फीट है।
जिस।
और उसके जस्ट बगल में आपको एक टॉयलेट मिलेगा जो कि कॉमन टॉयलेट है, और उसके जस्ट बगल में आपको एक और मास्टर बेडरूम मिलता है जो कि ग्यारह फीट बाई दस फीट का है। और ये जो बेडरूम है उसके साथ हमने अटैच टॉयलेट दिया है सात फीट बाई चार फीट का। अब ये आप देख सकते हैं कि 3BHK का flat काफ़ी खूबसूरती से बना हुआ है। और जैसे ही आप घर से बाहर निकलते हैं तो आपको, आपको जो स्टेयर्स है वो दिख जाते हैं। सात फीट एक इंच में जो है आपका स्टेयर्स बना हुआ है। ये जो तीन फीट की ही जो है स्टेयर्स इसमें दी हुई है। उसके बाद आपको जो दूसरा flat है उधर पे आप जब एंटर करते हो तो आपको किचन स्टार्टिंग में जैसे उधर था उधर ही साउथ ईस्ट में आपको किचन दिख रहा है जो नौ फीट बाई छः फीट में है। उसके जस्ट बगल में एक आपको मास्टर बेडरूम है ग्यारह फीट चार इंच बाई दस फीट का है, जिसके साथ हमारा अटैच टॉयलेट है सात फीट बाई चार इंच का। और ये डाइनिंग हॉल सेम जो वहाँ पर आपकी मेजरमेंट थी सेम मेजरमेंट की आपकी सब चीज़ यहाँ पर बनी हुई है। तो ये जो टॉयलेट है कॉमन टॉयलेट है छः फीट छः इंच बाई चार फीट का यहाँ को टॉयलेट है। और फिर बेडरूम दिख रहा होगा आपको दस फीट बाई बारह फीट का। दोनों बेडरूम दस फीट बाई बारह फीट के बेडरूम्स हैं। और आप देख सकते हैं कि ये जो दो फीट हमने जो छोड़ रखा था उसके वजह से वेंटिलेशन भी हो जा रही है, किचन की भी वेंटिलेशन हो जा रही है। और जो बाथरूम है उसकी वेंटिलेशन के लिए हमने जो है एक फीट उधर पहले से छोड़ रखा था। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा ये प्लान हमें ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरे चैनल को शेयर करें। Thanks for watching. मिलते हैं इसके थ्री डी वीडियो के साथ। अगर आपको इसका थ्री डी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करें।